हाय, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं The Lallantop. एक बार फिर शुरू है हमारा प्रोग्राम जिसका नाम है SocialList. सबसे पहले करेंगे बात आज के शो में क्या है खास। Covishield के Side Effect की बात सामने आते ही लोग क्या बोले। रश्मिका का डीप फेक वीडियो हुआ था वायरल, गिरफ्तार हो गया बंदा। क्या एलविश यादव ने करवा दी इंटरनेशनल बेइज्जती। और पिक ऑफ द डे में पहचानिए कौआ चार्जर को। टीका पर टीका टिप्पणी शुरू हो गई है। ब्रिटिश फार्मा कंपनी AstraZeneca की स्वीकारोक्ति आई। ब्रिटेन की कोई कंपनी अपनी कमी माने ऐसा इतिहास में कम ही हुआ है, उदाहरण ईस्ट इंडिया कंपनी। खैर, AstraZeneca ने कोर्ट में स्वीकार किया है कि उसकी COVID-19 vaccine से गंभीर Side Effect हो सकते हैं। ताऊ जी ठीक कहते थे, पश्चिमी सभ्यता से आने वाली चीज़ों के दुष्परिणाम होते हैं। तो AstraZeneca की जो vaccine भारत में लगी थी वो Covishield के नाम से लगी थी। हुआ ये है कि vaccine लेने के बाद मौत, ब्लड क्लॉटिंग और दूसरी गंभीर दिक्कतों के कारण AstraZeneca कानूनी कार्रवाई का सामना कर रही थी। उसने वहां कोर्ट में माना कि कुछ दुर्लभ मामलों में इस vaccine को लेने के बाद थ्रोम्बोसाइटोपेनिया सिंड्रोम माने टीटीएस जैसे Side Effects हो सकते हैं। कंपनी ये भी कहती है कि कोरोना vaccine नहीं लगवाने की स्थिति में भी टीटीएस हो सकता है। इसी सबको मिलाकर आज AstraZeneca और Covishield का नाम ट्रेंड होता मिला। social media पर हड़कंप सा माहौल रहा। इस खबर पे कुछ लोग न घबराने की सलाह भी दे रहे थे। डॉक्टर कफील खान ने कहा कि Covishield टीके के टीटीएस सिंड्रोम से घबराने की जरूरत नहीं है। साथ में लॉजिक दिया कि हर दवा के कुछ ना कुछ Side Effect होते हैं, हड़बड़ी न मचाने जैसी बातें कह रहे थे। अब मुझे डर इस बात का है कि कोई दिल जला इस बात पर भी उन्हें कोई बहाना करके जेल न भिजवा दे। लोगों ने एक बार फिर से hashtag thank you Narendra Modi ji इस्तेमाल किया। लिखा गया किसी vaccine पर सवाल उठाने वालों को विलन साबित करने के लिए vaccine वॉर मूवी बनाई गई थी। खैर, मोदी जी चुनाव जीते तो पक्का सभी लोगों को मुफ्त में बूस्टर डोज भी लगाई जाएगी। वैसे जितनी मेरी जानकारी है, फिल्म Covishield के नहीं शायद Covaxin के बनने के बारे में थी। राजपाल यादव के Memes के जरिए Covishield और Covaxin लेने वालों की मनस्थिति दिखाई गई। क्रिंज वीडियो पर Covishield एक्सप्लेन्ड लिखकर दिखाया गया कि कोरोना से बचने के लिए Covishield को लाया गया और अंत में कोरोना, Covishield और हार्ट अटैक मिलकर पीट गए। राखी सावंत के मीम के जरिए Covishield लगाने वालों की हालत बताई गई। सुनिए।
खुशी क्या है, मैं तो एक जिंदा लाश हूँ, मैं एक जिंदा लाश हूँ।
अमीषा पटेल के हांफने और बीड़ी फूंकते ताऊ की तुलना करके Covishield और Covaxin की तुलना की गई। नोवाक जोकोविच जो अपने टीका न लगाने की जिद के कारण खूब चर्चित हुए थे, उनकी तस्वीर लगा के लिखा गया कि legend from every angle. Photo भी लिखा था, मोदी जी का भी मिलोगे तो बताऊंगा मैंने vaccine क्यों नहीं ली थी। लोग जहां Covaxin और Covishield वाली बहस में लगे थे, वहीं ऐसे लोग भी थे जिन्हें याद ही नहीं था कि कौन सी vaccine लगवाई थी। उनकी हालत भी दिखाई गई। वैसे उनसे मुझको भी याद नहीं क्या लगवाया था, भूल गया हूँ मैं भी। एक यूजर ने कहा कि आज सुबह से Covishield vaccine को लेकर तमाम लोग आगामी लोकसभा चुनाव को देखते हुए सरकार को घेरने में लगे हुए हैं। मेरा मानना है कि अगर कोविड महामारी के समय अगर vaccine नहीं बनी होती तो इन लेखकों में बहुत से लेखक आज हमारे बीच नहीं होते। पैनिक स्थिति देख के लोगों ने कहा कि Covishield के गंभीर दुष्प्रभावों के बारे में AstraZeneca की स्वीकारोक्ति को लेकर पैनिक की लहर दिखाई दे रही है। यदि किसी ने 2021 में Covishield लिया तो कोई ये नहीं कह रहा है कि उनको दो में दुष्प्रभाव का कोई खतरा है, घबराएं नहीं। हम यही कहेंगे कि आधी अधूरी बातें सुनकर, किसी के एजेंडा पे खरी उतरने वाली बातें सुनकर मन मत बनाइए, अपना पैनिक मत करिए, फैक्ट्स पे ध्यान दीजिए, किसी पे आंख बंद करके भरोसा मत करिए और ना ही दूसरों की बातें सुन के लक्षण खुद पे थोपिए। साइंटिफिक तरीके से सोचिए। आजकल ये फैशन में नहीं है लेकिन लौटेगा, साइंस हमेशा फैशन में लौटती है। कल के शो में लोग कह रहे थे कि बहुत तेज बोलते हो, थोड़ा धीमे बोलो, तो कोशिश करूंगा कि धीमे बोलूंगा। अगर आपको स्लो लगे तो वो 1.5 कर लीजिएगा, आपको तो पता ही है सारा हिसाब। खैर, पिछले साल नवंबर में social media पर रश्मिका का एक वीडियो खूब वायरल हुआ था जो डीप फेक था। इस वीडियो के बाद डीप फेक पर खूब बहस चली थी। इसके बाद social media में इस बात की बड़ी चिंता जताई गई थी कि इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल लोग गलत काम के लिए भी कर सकते हैं। मामला बढ़ने पर पुलिस ने इस केस की जांच भी शुरू कर दी। आपको बताते चले कि पुलिस ने अपराधी को गिरफ्तार भी कर लिया है। गिरफ्तार हुए व्यक्ति का नाम नवीन बताया जा रहा है, जो सेलेब्स के फैन पेजेस चलाता है। इंस्टा पर आपने ऐसे पेजेस खूब देखे होंगे जो किसी एक्टर या एक्ट्रेस की तस्वीरें वगैरह शेयर करते रहते हैं। लोग अपने अपने पाले बना लेते हैं, वैसा ही कुछ। अभी तो पेज के एडमिन जेल में इंस्टा पर रहते हुए आपने बड़ी बड़ी पर्सनैलिटीज़ के फ़ैन पेज जरूर देखे होंगे। आज ही आप अनुष्का और विराट कोहली के बेटे अकाय कोहली का नाम खोजें तो पाएंगे कि लोगों ने उस बच्चे की भी Instagram पे आईडी बना ली है। फ़ैन पेज का आइडिया सुनने में बहुत हार्मलेस लगता है, लगता है इससे क्या ही नुकसान होने वाला है, लेकिन दिक्कत तब आती है जब ये लोग एक इंसान को बचाने के चक्कर में हदें पार करने लगते हैं। जैसे अगर उदाहरण दूं कि शाहरुख खान के फ़ैन और सलमान खान के फ़ैन आपस में लड़ते रहते हैं, ये ट्रोलिंग, ये लड़ाइयाँ बेहद ख़राब रूप ले लेती हैं जो स्वीकार भी नहीं होनी चाहिए, मगर वो चीज़ें नॉर्मलाइज हो चुकी हैं। और मैं कहता हूँ फैंस का लड़ना भी छोड़ दो, ये तो न करो, ये सीधा सीधा अपराध है। SocialList में आज बहुत दिन बाद एंट्री मारी है एलविश यादव ने। सांप के जहर से नशा वाले केस में फंसे एलविश अब इंटरनेशनल हो चुके हैं। बिग बॉस के विनर्स होते ही ऐसे हैं कि उनका जिक्र देश विदेश में होता है। दरअसल यूट्यूब में एक शॉर्ट वीडियो अपलोड किया गया जो बहुत चल रहा है। इसका टाइटल दिया गया dumbest Indian I have ever seen. इस वीडियो में यूट्यूबर एलविश के नशे वाले केस के बारे में बात करते हुए कहते हैं कि कोई सांप का इस्तेमाल पार्टी के लिए क्यों ही कर रहा है। इस वीडियो का अब तक 7.3 लाख लोग देख चुके हैं। इस वीडियो में अस्सी हज़ार लोग लाइक कर चुके हैं, पच्चीस सौ से ज़्यादा कमेंट्स आ चुके हैं। बस इसके ताबड़तोड़ कमेंट्स आ रहे हैं। एक यूजर ने बोला कि इंटरनेशनल बेइज्जती करवा ली। एक और कमेंट था कि ये इंडिया में एक मीम है। एक और यूजर ने कमेंट किया कि लेकिन भारती कहते हैं एलविश भाई के आगे कोई बोल सकता है क्या। आज से कुछ साल पहले जीवन कितना अच्छा था, सबके पास समय था, लोग खुश थे, बातचीत होती थी, अच्छे मीम ट्रेंड्स में आते थे। ये नहीं कि मीम समझने के लिए कीबोर्ड लेके बैठना पड़े, मज़ेदार गाने आते थे, गर्मी टाइम से पहले नहीं आती थी, मगर कुछ हुआ और सब बदल गया। पूरी की पूरी जनरेशन एक साथ उदास हो गई। ऐसा क्यों हुआ होगा सोचिए। मुझे तो बस एक ही चीज़ नज़र आती है, पहले पेमेंट्स ऐप जो होते थे उन पे कैशबैक मिलता था, अब वो बंद हो गया है, कम हो गया तो कम की तो बात ही नहीं करूंगा कितना कम हो गया है। तभी से हम सबका डाउनफॉल शुरू हुआ है, लेकिन उम्मीद अभी भी बची है क्योंकि रेडिट पर एक पोस्ट दिखा जहां एक यूजर को 2.6 रुपया का बम्पर कैशबैक मिला था। यूजर की खुशी का ठिकाना नहीं रहा, उसने ये बात social media पर सबको बता दी। बधाइयाँ आने लगी, बधाई हो अतुल, बस ये देख रहे हो तो ये बता दो कि क्या करिएगा आप इतनी धनराशि का। SocialList में अब बारी है पिक ऑफ द डे की, और पिक ऑफ द डे में आज बात करेंगे जंजी की। जंजी वो जमात है जिन्होंने बताया कि ब्लर आई हुई तस्वीरें दरअसल ख़राब नहीं होती, बेहतर होती हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने बताया कि चौड़ी जीन्स पहन के कूल लगा जा सकता है, जिन्होंने बताया कि आपके दिमाग में जो भी चल रहा है सब किसी social media प्लेटफॉर्म पे उड़ेल देना जरूरी होता है। वो लोग जिनकी डिक्शनरी हर हफ्ते बदल जाती है। सच में जब तक मुझे डेलुलू समझ में आया था तब तक ये बच्चे पूकी ले आए, अब जब तक ये समझ में आएगा ये लोग कुछ और ले आएंगे, लेकिन इसके पहले कि ये लोग कुछ ले आए जो मुझको समझ में ना आए, मैं कुछ लेके आया हूँ। हाँ तो जंजी वालों ज़रा बताओ कि ये है क्या, और हम मिलेनियल हैं तो प्लीज़ जवाब मत दीजिएगा, थोड़ा इन बच्चों का टेस्ट लेते हैं। और वैसे एक काम आप लोग कर सकते हैं, इनको गलत हिंट दे सकते हैं जिससे ये थोड़ा और कंफ्यूज हो जाए। पहला हिंट है जैसे कि इसका यूज चाय बनाने के लिए किया जाता है। इनको होने दीजिए कंफ्यूज, आप एक बात पे फोकस करिए लल्लनटॉप की चुनाव यात्रा पे। चुनाव यात्रा शुरू है, अगर आप चाहते हैं कि हम आपके गांव या शहर या कस्बे में आएँ तो आप बताइए कि क्या है आपकी लोकसभा सीट का नाम और कौन से फैक्टर उस सीट को बनाते हैं खास। बताना कहाँ है उसके लिए Chunav@Lallantop.com पे मेल करना है। सब्जेक्ट में मेरी सीट कवर करो लिखना मत भूलिए। साथ ही डिस्क्रिप्शन में दिए फॉर्म को जरूर भर दीजिएगा। सूचना समाप्त। अब कमेंट में बताइए कि मैंने आज जल्दी जल्दी बोला है, इससे भी धीमा करूं, क्या करूं। जब ये शो शुरू हुआ था ना, मैं बोलता था तो लोग कहते थे कि टू एक्स पे चलाना पड़ता है, इतना धीरे धीरे बोलता है। अब लोग कहते हैं कि क्या ही करूं, कहने दीजिए, क्या ही कर सकता हूँ।